आप सभी को यीशु सहाय ऑनलाइन आराधना में आप सभी का स्वागत है। आज के इस रविवार में 20 जून 2021 हमारे ध्यान मनन का जो विषय दिया गया है वह है आत्मिक स्वतंत्रता जो हमें ख्रिस्त में प्राप्त होती है। आज पवित्र आत्मा के अवतरण पर्व के पश्चात चौथा प्रभुवार है। आइए हम परमेश्वर की महिमा स्तुति में, उसकी आराधना में अपने इस समय को हम व्यतीत करें। वचन हमसे कहता है गलाती 5 अध्याय 1 पद में, मसीह ने स्वतंत्रता के लिए हमें स्वतंत्र किया है, सो इसी में स्थिर रहो और दासत्व के जुए में फिर से ना जुतो। सर्वशक्तिमान ईश्वर पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम में आमीन। दयालु जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर, हम तेरे दास दासी तुझ परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं कि तूने हमें यह एक सुंदर दिन और समय दिया है कि हम एक साथ एक चित होकर तुझ परमेश्वर की आराधना स्तुति करने पर हैं। हे पिता, तेरा पवित्र आत्मा निरंतर हमारा सहायक होता है और उसी आत्मा के द्वारा से हम तुझ परमेश्वर की सच्ची सेवा कर सकते हैं। होने दे कि इस आराधना में भी हम में से प्रत्येक के जीवन में जो कोई भी इस आराधना में जुड़े हुए हैं, हर एक के जीवन में वह पवित्र आत्मा कार्य करे कि हम आत्मा से, सच्चाई से तेरी आराधना स्तुति करने वाले हो सके, हमारे प्रभु यीशु ख्रीस्त के द्वारा, आमीन।
गीत संख्या दो, हिम नंबर टू।
अब अंधेरा गया है, फिर उजाला आया है, मेरा मन उजाला कर, प्रभु मन को प्रेम से भर।
पाप की इच्छा जो हो, शक्ति दे नाश करने को। यीशु तू सहारा दे कि मैं बचूं पापों से। मन के बुरे सोच मिटा, मुझे जोखिम से बचा। कभी मुझे तू ना छोड़, अपना मुँह ना मुझसे मोड़। आवेगा जब मरण का, मुझ को तब संभाल। प्रभु तू है कृपा में, हो उसका तू मृत्युंजय।
हम आज के दिन के कलेक्ट प्रार्थनाओं को प्रभु के सम्मुख अर्पण करेंगे। हम प्रार्थना करेंगे आज पवित्र आत्मा के अवतरण पर्व के पश्चात चौथा प्रभु आहार की प्रार्थना। हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, तेरी सेवा करना सिद्ध स्वतंत्रता है। यह वर दे कि तेरे पुत्र का आत्मा हमें भ्रष्टाचार और भय के बंधन से मुक्त करे और हमें सब लोगों के साथ इस योग्य बनाए कि हम तेरी सच्ची संतानों के उपयुक्त महिमामय स्वतंत्रता प्राप्त करें। हमारे प्रभु यीशु ख्रीस्त के द्वारा, जो तेरे और पवित्र आत्मा के साथ एक परमेश्वर अब और सदा जीता और राज्य करता है। आमीन। हम प्रार्थना करेंगे हर एक बीमार जनों के लिए, बुजुर्ग जनों के लिए जो अस्पतालों में है, घरों में है, और उनकी सेवा करने वालों के लिए भी हम परमेश्वर से प्रार्थना करें। हे सर्वशक्तिमान पिता, जीवन और आरोग्यता के दाता, हम प्रार्थना करते हैं हर एक बुजुर्ग जनों पर, हर एक रोगियों पर, और विशेष करके इस कोरोना महामारी के कारण से जितने भी तेरे सृष्टि, तेरे बनाए हुए, तेरे रचे हुए लोग बीमार हैं, कोरोना महामारी के कारण से विभिन्न प्रकार की बीमारियों से ग्रसित हैं, हर एक को हम तुझ परमेश्वर के निकट लेकर आते हैं। तो उन पर, उनकी सेवा करने वालों पर अपनी आशीष को उंडेल कि वे तन, मन और आत्मा में चंगे हो जाए और निरंतर तुझ परमेश्वर को धन्यवाद की भेंट चढ़ाने पाए। इस आराधना के माध्यम से जितने भी परिवार जुड़े गए हैं, हे परमेश्वर प्रार्थना करते हैं माता पिता, भाई बहन, बच्चे, इस वर्षा ऋतु के समय में जब अनेक प्रकार की बीमारियां हमें घेरने पर होती हैं, प्रार्थना है पिता कि हर एक तुझ परमेश्वर की सामर्थ्य में, तुझ परमेश्वर पर भरोसा रखते अपने जीवन को व्यतीत करे और हर एक प्रकार की दुर्बलताओं से, बीमारियों से, दुख तकलीफों से बचा लिए जाए। तुझ परमेश्वर की महिमा एक एक परिवार दिन और रात तुझ परमेश्वर की निकटता में करने पाए। हर एक जो सेवा को देते हैं, हम उनके लिए प्रार्थना करते हैं। अस्पतालों में है, विभिन्न प्रकार की समाज सेवी संस्थाएं हैं, धार्मिक संस्थाएं हैं, प्रा-, प्रार्थना है पिता कि तू ही हर एक के साथ हो कि उनकी सेवाओं के द्वारा से अनेक लोगों के प्राण बचा लिए जाएं। हमारे प्रभु यीशु ख्रीस्त के द्वारा, आमीन। हम प्रार्थना करेंगे कि शुभ समाचार सारे जगत में फैल जाए। हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, तूने सब जाति के मनुष्यों को एक ही लहू से सारी पृथ्वी पर वास करने के लिए उत्पन्न किया और अपने धन्य पुत्र को इसलिए भेजा कि जो दूर है और जो निकट है दोनों को मेल का प्रचार करे। वर दे कि इस देश के सब लोग तुझे टटोल कर पाए और हे स्वर्गीय पिता, उस प्रतिज्ञा को शीघ्र पूरा कर जो तूने की है कि मैं सारे मनुष्यों पर अपना आत्मा उंडेलूंगा, हमारे त्राता यीशु ख्रीस्त के द्वारा, आमीन। हम इस समय पाप अंगीकार की प्रार्थना में जाएंगे। प्रिय भाइयों और बहनों, हमारे प्रभु यीशु ख्रिस्त ने कहा है, प्रभु हमारा परमेश्वर ही एकमात्र प्रभु है। तू प्रभु अपने परमेश्वर को अपने संपूर्ण मन, संपूर्ण प्राण, संपूर्ण बुद्धि और संपूर्ण शक्ति से प्रेम कर। यह पहली आज्ञा है। दूसरी यह है, अपने पड़ोसी को अपने समान प्रेम कर। इनसे बड़ी और कोई आज्ञा नहीं है। परमेश्वर ने संसार से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र यीशु ख्रिस्त दे दिया कि वह हमें पापों से बचाए, स्वर्ग में हमारे लिए निवेदन करता हो और हमें शाश्वत जीवन में पहुंचाए। इसलिए हम पश्चाताप और विश्वास के साथ अपने पापों का अंगीकार करें। हम परमेश्वर की, की कृपा से उसकी आज्ञाओं का पालन करने का और सब लोगों के साथ मेल मिलाप और प्रेम से रहने का दृढ़ संकल्प करें। आइए हम पाप अंगीकार की प्रार्थना एक साथ करेंगे।
हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, हमारे स्वर्गिक पिता, हमने मन वचन और कर्म से तेरे विरुद्ध और एक दूसरे के विरुद्ध पाप किया है। हमने अपनी अज्ञानता और दुर्बलता के कारण और जानबूझकर भी बुराई की है और भलाई करने में असफल रहे हैं। इन सब पापों के लिए हम सचमुच खेदित हैं और अंतःकरण से पश्चाताप करते हैं। तेरे पुत्र यीशु ख्रिस्त ने हमारे लिए अपने प्राण दिए, उसी के कारण हमने जो पाप किए हैं उनको क्षमा कर और यह वर दे कि भविष्य में हम नया जीवन पाकर सदा तेरी सेवा करें, ताकि तेरे पवित्र नाम की महिमा हो। आमीन। सर्वशक्तिमान परमेश्वर उन सबको क्षमा करता है जो एक दूसरे को क्षमा करते और सच्चा पश्चाताप करते हैं। वह हम सब पर दया करे, हमारे सब पापों को क्षमा करे और उनसे हमको छुटकारा दे। सब भले कामों में हमें स्थिर और सबल करे और शाश्वत जीवन में बनाए रखे। आमीन। परमेश्वर का धन्यवाद हो। पहला पाठ आज के लिए ठहराया गया पहला पाठ है पुराना नियम से व्यवस्था विवरण, उसका पाँच अध्याय बारह पद से पंद्रह पद तक। व्यवस्था विवरण पाँच अध्याय बारह से पंद्रह। तू विश्राम दिन को मानकर पवित्र रखना, जैसे तेरा परमेश्वर यहोवा ने तुझे आज्ञा दी। छह दिन तो परिश्रम करके अपना सारा काम काज करना, परंतु सातवां दिन तेरे परमेश्वर यहोवा के लिए विश्राम दिन है। उसमें ना तू किसी भांति का काम काज करना, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा दास, ना तेरी दासी, ना तेरा बैल, ना तेरा गधा, ना तेरा कोई पशु, ना कोई परदेसी भी जो तेरे फाटकों के भीतर हो, जिससे तेरा दास और तेरी दासी भी तेरे समान विश्राम करे। और इस बात को स्मरण रखना कि मिस्र देश में तू आप दास था और वहाँ तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे बलवंत हाथ और बढ़ाई हुई भुजा के द्वारा निकाल लाया। इस कारण तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे विश्राम दिन मानने की आज्ञा देता है। यह परमेश्वर का वचन है। परमेश्वर का धन्यवाद हो। दूसरा पाठ, कुरिन्थियों के नाम पौलुस प्रेरित की दूसरी पत्री। कुरिन्थियों के नाम पौलुस प्रेरित की दूसरी पत्री, तीन अध्याय सात पद से अठारह पद तक। दूसरा कुरिन्थ अध्याय तीन पद संख्या सात से अठारह।
यदि मृत्यु की वह वाचा जिसके अक्षर पत्थरों पर खोदे गए थे यहाँ तक तेजोमय हुई कि मूसा के मुंह पर के तेज के कारण जो घटता भी जाता था, इजरायली उसके मुंह पर दृष्टि नहीं कर सकते थे, तो आत्मा की वाचा और भी तेजोमय क्यों ना होगी? क्योंकि जब दोषी ठहराने वाली वाचा तेजोमय थी तो धर धर्मी ठहराने वाली वाचा और भी तेजोमय क्यों ना होगी? और जो तेजोमय था वह भी उस तेज के कारण जो उससे बढ़कर तेजोमय था कुछ तेजोमय ना ठहरा। क्योंकि जब वह जो घटता जाता था तेजोमय था, तो वह जो स्थिर रहेगा और भी तेजोमय क्यों ना होगा। इसलिए ऐसी आशा रखकर हम हियाव के साथ बोलते हैं और मूसा के समान नहीं, जिसने अपने मुंह पर पर्दा डाला था ताकि इजरायली उस घटने वाले तेज के अंत को ना देखे। परंतु वे मतिमंद हो गए, क्योंकि आज तक पुराना नियम पढ़ते समय उनके हृदयों पर वही पर्दा पड़ा रहता है, पर वह मसीह में उठ जाता है। आज तक जब कभी मूसा की पुस्तक पढ़ी जाती है तो उनके हृदय पर पर्दा पड़ा रहता है, परंतु जब कभी उनका हृदय प्रभु की ओर फिरेगा तब वह पर्दा उठ जाएगा। प्रभु तो आत्मा है और जहाँ कहीं प्रभु का आत्मा है वहाँ स्वतंत्रता है। परंतु जब हम सबके उघाड़े चेहरे से प्रभु का प्रताप इस प्रकार प्रकट होता है जिस प्रकार दर्पण में, तो प्रभु के द्वारा जो आ, आत्मा है हम उसी तेजस्वी रूप में अंश अंश करके बदलते जाते हैं। या परमेश्वर का वचन है। परमेश्वर का धन्यवाद हो।
गीत संख्या 131, हिम नंबर 131।
गा के मुझको सुनाओ फिर मंगल सुसमाचार, समझूं मैं उसका अर्थ और सार, मंगल सुसमाचार। सुंदर जीवनदायक धन विश्वास का शिक्षक, वचन महान श्रेष्ठ शक्तिमान, मंगल सुसमाचार। वचन महान, श्रेष्ठ शक्तिमान, मंगल सुसमाचार। यीशु सबों को देता है मंगल सुसमाचार। पापी सुनवा बुलाता है मंगल सुसमाचार। सेंट में हमको लेता, स्वर्ग की ओर खींच लेता। वचन महान, श्रेष्ठ शक्तिमान, मंगल सुसमाचार। वचन महान, श्रेष्ठ शक्तिमान, मंगल सुसमाचार। प्रेम से वचन सुनाओ फिर मंगल सुसमाचार। सबकी क्षमा और शांति का मंगल सुसमाचार। यीशु मुक्तिदाता, सबों को सुनाता। वचन महान, श्रेष्ठ शक्तिमान, मंगल सुसमाचार। वचन महान, श्रेष्ठ शक्तिमान, मंगल सुसमाचार।
पवित्र सुसमाचार, पवित्र मरकुस रचित सुसमाचार उसके दूसरे अध्याय में लिखा है और तेईसवें पद से पवित्र सुसमाचार आरंभ होता है। हे प्रभु यीशु ख्रिस्त, तेरी महिमा हो। मरकुस रचित सुसमाचार दूसरा अध्याय तेईस पद से तीसरा अध्याय का छठा पद तक।
मरकुस अध्याय दो पद संख्या तेईस से तीसरे अध्याय का छठे पद तक। ऐसा हुआ कि वह सब्त के दिन खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेले चलते हुए बालें तोड़ने लगे। तब फरीसियों ने उससे कहा, देख, ये सब्त के दिन यह काम क्यों करते हैं जो उचित नहीं? उसने उनसे कहा, क्या तुमने यह कभी नहीं पढ़ा कि जब दाऊद को आवश्यकता हुई और जब वह और उसके साथी भूखे हुए तब उसने क्या किया था? उसने कैसे अबियातार महायाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाकर भेंट की रोटियाँ खाई, जिसका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं, और अपने साथियों को भी दी। तब उसने उनसे कहा, सब्त का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है, ना कि मनुष्य सब्त के दिन के लिए। इसलिए मनुष्य का पुत्र सब्त के दिन का भी स्वामी है। वह फिर आराधनालय में गया। वहां एक मनुष्य था जिसका हाथ सूख गया था, और वे उस पर दोष लगाने के लिए उसकी घात में लगे हुए थे कि देखें वह सब्त के दिन उसे चंगा करता है कि नहीं। उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा, बीच में खड़ा हो, और उनसे कहा, क्या सब्त के दिन भला करना उचित है या बुरा करना, प्राण को बचाना या मारना? वे, पर वे चुप रहे। उसने उनके मन की कठोरता से उदास होकर उनको क्रोध से चारों ओर देखा और उस मनुष्य से कहा, अपना हाथ बढ़ा। उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया। तब फरीसी बाहर जाकर तुरंत हेरोदियों के साथ उसके विरोध में सम्मति करने लगे कि उसे किस प्रकार नष्ट करें। यह ख्रिस्त का सुसमाचार है। हे प्रभु यीशु ख्रिस्त, तेरी स्तुति हो। सर्वशक्तिमान ईश्वर पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम में आमीन। परमेश्वर का धन्यवाद हो। और फिर से हम लोग आज ऑनलाइन आराधना के माध्यम से एक दूसरे से जुड़ पा रहे हैं और हमारे लिए एक विशेष दिन, पवित्र विश्रामवार का दिन आज ठहराया गया है। आज हम लोग 20 जून 2021 में हैं, जिसमें हम प्रभु के उन वचनों पर ध्यान लगा पा रहे हैं, उस उन बातों पर ध्यान लगा पा रहे हैं जिसमें हमारा जो विषय, जो आज का मनन ध्यान का विषय जो दिया गया है, वह हमें बतलाता है कि आत्मिक स्वतंत्रता, आत्मिक स्वतंत्रता जो हमें ख्रिस्त से प्राप्त होती है। आत्मिक स्वतंत्रता हमें सिर्फ ख्रिस्त से ही प्राप्त हो सकती है। यदि आप भजन संहिता उसका पंद्रह को पढ़ेंगे, उसमें बातें लिखी हुई है कि दाऊद बोल रहा है कि परमेश्वर के तंबू में कौन रह पाएगा।
भजन संहिता 15 में कहता है कि परमेश्वर के तंबू में कौन रह पाएगा? उसका उत्तर बतलाता है कि जो खराई से चलता है और बुराई से दूर रहता है, चाहे वह किसी भी प्रकार की बुराई क्यों ना हो। पवित्र विश्राम वार का दिन जो दिया गया व्यवस्था विवरण के पुस्तक में, उसमें इज़राइलियों को विशेष बातें जो बतलाएगी कि परमेश्वर ने कहा कि छह दिन तुम क्या करना, विभिन्न प्रकार के कामों को करना, लेकिन सातवां दिन तुम विश्राम करना। और उस विश्राम में सिर्फ तुम ही नहीं, वे लोग जो तुम्हारे उस गांव में रहते हैं, उस स्थान में रहते हैं, उस चार दीवारी के अंदर वास करते हैं जहां तुम लोग रहते हो, उन्हें भी विश्राम मिलना चाहिए। इसका अर्थ क्या है कि उन्हें स्मरण रखना है कि मिस्र में भी वे दास के समान थे, उनके साथ यदि बुरा व्यवहार किया, किया गया तो इजरायलियों से यह परमेश्वर की आज्ञा थी कि तुम अपने दास दासियों के साथ वैसा व्यवहार कभी मत करना और उनके साथ निरंतर बने रहना। उसी प्रकार दूसरा कुरिन्थ में भी हमने इन्हीं बातों को सुना कि नया नियम की बातें जो है, यीशु ख्रिस्त की जो बातें हैं, वह पुराने नियम में जो बातें पर्दा डाले हुए थी, उन पर्दों को क्या करता है, उठा देता है। वह मूसा से तुलना करता है, प्रभु यीशु ख्रिस्त की तुलना मूसा से करता है कि मूसा जब परमेश्वर से भेंट करके आया तो उसने अपने पर-, चेहरे को ढांक लिया ताकि जो उसके चेहरे का तेज है वह घटता जा रहा था, उसे लोग ना देख पाए, उसे वे ना देख पाए। लेकिन जब प्रभु यीशु ख्रिस्त की बात आती है, प्रभु यीशु ख्रिस्त की बात जब आती है या प्रभु के आत्मा की जब बात आती है, तो वह क्या हो जाता है, वह हमें हर एक प्रकार के पर्दों से, पर्दों को हटा देता है और हम परमेश्वर के तेज को प्रभु में और उस आत्मा में देख सकते हैं। इसलिए दूसरा कुरिन्थ तीसरा अध्याय का सत्रह पद में लिखता है कि प्रभु तो आत्मा है और जहां कहीं प्रभु का आत्मा है वहां स्वतंत्रता है। जहां कहीं भी प्रभु का आत्मा है वहां स्वतंत्रता है। तो जब स्वतंत्रता हमें प्रभु यीशु ख्रिस्त से ही मिल सकती है, तो वर्तमान जीवन में कई ऐसी बातें हैं, कई ऐसे विचार हैं, कई ऐसे कार्य जो हमारे जीवन में है जिसे हम लोग जानते हैं और नहीं भी जानते हैं, हमें उनका निरीक्षण करने की आवश्यकता है कि मेरे अंदर क्या है कि हम सही रूप से स्वतंत्र नहीं हो पा रहे हैं। मेरे अंदर क्या है कि हम अब भी बंधन में, अ, पड़े हुए हैं, जंजीरों में और बेड़ियों में हम बंधे हुए हैं। हम उनके नामों को भी नहीं ले पाते हैं कि मेरे अंदर क्या है जो मैं अभी भी बंधन में पड़ा हुआ हूं। ऐसा कई बार हम दूसरे मनुष्यों के प्रति रखते हैं, हम लोग दूसरे मनुष्यों के प्रति रखते हैं। कई बार हमारे जीवन में नशा की बात आती है, लालच की बातें आती है, ईर्ष्या की बातें आती है, क्रोध की बातें आती है, जो हम सभी को अपवित्र करता है और हम फिर से बंधन में या बेड़ियों में जकड़े रहते हैं। और उन सब से क्या आवश्यकता है हमें? उपचार की आवश्यकता है। उपचार किससे होगा? प्रभु यीशु ख्रिस्त से होगा। प्रभु यीशु ख्रिस्त ही हमारा उपाय है, उपचार है। हर एक प्रकार के बंधन से वही हमें छुटकारा दे सकता है, क्योंकि यीशु ख्रिस्त ने उन कामों को किया या परमेश्वर ने उन कार्यों को किया जिन कार्यों को यदि हम भी करते या फिर हमारे हमारे द्वारा जो प्रयास होता या हमारा जो कार्य होता, उनसे हम कभी भी परमेश्वर के साथ अपने जीवन को व्यतीत नहीं कर पाते या परमेश्वर से अपने जीवन को जोड़ नहीं सकते थे। लेकिन परमेश्वर ने किया, यीशु ने किया। उसने क्या किया? पापों पर विजय प्राप्त की, उसने मृत्यु पर विजय प्राप्त की और हर एक प्रकार का जो बंधन है उसने तोड़ डाला और उसने अपने कार्यों के द्वारा से हमें, हम सभी को, मुझे और आपको परमेश्वर से फिर से जोड़ दिया। वह एक सच्चा मनुष्य का जीवन व्यतीत किया, एक सिद्ध मनुष्य का जीवन व्यतीत किया। वह चरनी में जन्मा और पाप रहित जीवन जिया। उसे धोखा मिला अपने शिष्यों के द्वारा से ही, अपने शिष्य के द्वारा से ही। उसने मार खाया, उसने उस पर थूका गया और क्रूस पर भी वह चढ़ाया गया। यह परमेश्वर की योजना है कि हम उस बातों पर, उस यीशु ख्रिस्त विश्वास करने के द्वारा से हर एक प्रकार की बातों से, बुराइयों से हम स्वतंत्र हो जाएं। कई बार हम लोग धार्मिक बातों के द्वारा से भी एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, इसलिए कई बार वचनों में या विभिन्न प्रकार की बातों में हम जब मनुष्यत्व की बात करते हैं तो हमें उन बंधनों से ज्यादा उठने की आवश्यकता पड़ती है जो हमें परमेश्वर से और मनुष्यों से दूर लेकर जाती है। और प्रभु हमारे जीवन को और मुश्किल में डालने के लिए नहीं आया था कि हम और भी बंधन में बांधे जाएं और भी हम जकड़े रहें। वह हमारे जीवन को आसान बनाने के लिए आया था। इस कारण से ख्रिस्त में अति प्रियो, सुसमाचार में जो बातें आती है, सुसमाचार में पाया जाता है कि यीशु और उसके चेले खेत से होकर जा रहे थे। तत्काल उन्हें भूख लग गई और भूख लगने के कारण से उनके सामने जो कुछ भी मिला उन्होंने खाना शुरू कर दिया। वह सब्त का दिन था।
तुरंत भूख लगा, उन्होंने खेत से बालियां तोड़कर वे लोग खाने लगे। <clears throat> और वैसे ही जब मंदिर में प्रभु यीशु ख्रिस्त था, फरीसी लोग थे, तो वहां पर एक सूखा हाथ वाला भी था, उसे भी तत्काल चंगाई की आवश्यकता थी। वह भी सब्त का दिन था। प्रभु यीशु ख्रिस्त ने उन लोगों के मन की कठोरता को देखा। प्रभु को क्रोध में आया और उसने उसको चंगाई दी। सब्त के दिन की बात यही है कि किसी प्रकार का काम नहीं करना है। वहाँ उन्हें वह आज्ञा मिली हुई है और <coughs> उसमें यही बतलाया जाता है कि तत्काल आवश्यकता जो चेलों में थी, उन्होंने तुरंत बालियां तोड़कर वे लोग खाने लगे। लेकिन सब्त के दिन का भोजन एक दिन पहले ही वे लोग, यहूदी लोग तैयार कर लेते थे। वे उस दिन भोजन भी, भोजन बनाने का काम भी वे नहीं करते थे। इसलिए प्रभु उन्हें कहना चाहता है कि प्रभु इसलिए आया कि लोगों के जीवन को आसान बनाया जाए। वचन में सुसमाचार मरकुस दो उसका सत्ताईस अट्ठाईस पद में प्रभु यीशु ख्रिस्त यही बात उन लोगों को समझाता है और आज हमें भी वह प्रभु समझाने का प्रयास करता है कि तब उसने उनसे कहा, <clears throat> मरकुस दूसरा अध्याय सत्ताईस और अट्ठाईस पद में, कि सब्त का दिन, सब्त का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है। सब्त का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है, ना कि मनुष्य सब्त के दिन के लिए। इसलिए मनुष्य के पुत्र सब्त के दिन का भी स्वामी है। प्रभु यीशु ख्रिस्त हमारे जीवन में किसी भी प्रकार का जो बंधन होता है, उस बंधन से हमें छुड़ाने के लिए वह हर एक दिन का क्या होता है, हमारे लिए प्रभु होता है। वह <coughs> हमारे प्रत्येक दिन का प्रभु होता है और हमें हर एक प्रकार के बंधनों से, जिस बंधन में, जिन बेड़ियों में, जिन जंजीरों में हम जकड़े गए, जकड़े हुए हैं, उन सब से हमें छुटकारा देता है। यहूदी सातवां दिन को हर एक कार्य बंद कर देते थे और सिर्फ धार्मिक अनुष्ठानों, धार्मिक क्रिया पर वे लोग ध्यान लगाते थे। और यदि उस दिन के आज्ञा का उल्लंघन होता था तो क्या है, वह कानून, कानून संहिता जो उनके पास है, उनके द्वारा से वह सबसे बड़े अपराध में गिना जाता है। लेकिन प्रभु उस दिन को भी जो भोजन करने की बात थी, जो सूखे हाथ वाले को चंगाई करने की बात थी, वह हर एक बंधन से, हर एक पर्दे से, जो पर्दा लोगों के जीवन में गिरा हुआ था, उससे वह छुटकारा देता है। तो हम लोग आत्मिक स्वतंत्रता प्रभु यीशु ख्रिस्त में प्राप्त करते हैं।
और उसका अर्थ <clears throat> यही है कि हमें देखना है कि हम जब इस संसार में अपने जीवन को व्यतीत करते हैं, इस दुनिया में अपने जीवन को व्यतीत कर रहे हैं, जिस प्रकृति में हम अपने जीवन को व्यतीत करते हैं, उसमें हम कितने स्वतंत्र होकर अपने जीवन को व्यतीत कर रहे हैं। परमेश्वर हमारा पिता है, हम परमेश्वर की संतान हैं, हम परमेश्वर के हैं। हम चाहे जीवित हैं, चाहे हम मृत्यु को प्राप्त किए हैं, हम परमेश्वर के ही हैं। यह वचन हमें निरंतर बतलाता है। और प्रभु यीशु ख्रिस्त हमें मसीह यीशु में पाप और मृत्यु से क्या कर लिया है? छुटकारा दिला दिया है। परमेश्वर ने हमें यीशु ख्रिस्त में पाप और मृत्यु से छुटकारा दिला दिया है। और अब हमें जो हमारा जो जीवन है, हमें उसका सामना करने की आवश्यकता है। यदि हम अपने जीवन को कि हर एक बंधन छुटकारा देना चाहते हैं तो हमें खुद का सामना करना होगा और उस कार्य में अपने आप को रोकने में या फिर अपने आप को स्वतंत्रता में जीवन व्यतीत करने में कौन तैयार करता है? यदि हम तैयार होते हैं तो प्रभु भी, हाँ, प्रभु यीशु ख्रिस्त भी हमारे साथ हो लेता है। और कई बातों के द्वारा से, वचनों के द्वारा से, परमेश्वर के द्वारा से, परमेश्वर की सत्यता की बातें जो हमें वचनों के द्वारा प्रभु यीशु ख्रिस्त में मिलती है, उनके द्वारा से ही हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। तो पहली बात हमारे जीवन में आती है कि परमेश्वर के सत्य, परमेश्वर का की जो सत्यता है, जो सच्चाई है, उसके माध्यम से भी हम स्वतंत्र हो सकते हैं। यूहन्ना आठवां अध्याय इकतीस और बत्तीस पद में वचन हमसे कहता है, यूहन्ना आठवां अध्याय इकतीस और बत्तीस पद में वहां लिखता है कि यदि तुम मेरे वचन में बने रहोगे तो सचमुच मेरे चेले ठहरोगे, तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। हमें क्या करना है? प्रतिदिन परमेश्वर के वचनों में बने रहना है, तो हम उस सत्यता को जान पाएंगे कि कैसे हम प्रतिदिन के जीवन को व्यतीत करें, <clears throat> कैसे हम प्रतिदिन को जीवन को व्यतीत करें ताकि उसमें परमेश्वर की स्वतंत्रता हमारे जीवन में निहित हो। दूसरी बात है कि पवित्र आत्मा के माध्यम से भी हम स्वतंत्र होते हैं। पहला, हमें वचन से, परमेश्वर से स्वतंत्रता मिलती है जो सत्य वचन है। दूसरा है कि पवित्र आत्मा के माध्यम से भी हमें स्वतंत्र, स्वतंत्रता प्राप्त होती है। और वचन कहता है कि पवित्र आत्मा एक अनमोल उपहार है। और पवित्र आत्मा हमारे लिए एक अनमोल उपहार है जिसे परमेश्वर, जिसे परमेश्वर <clears throat> हमारे पश्चाताप करने और यीशु मसीह को ग्रहण करने के आधार पर देता है। हम पश्चाताप करते हैं अपने पापों से और जब हम यीशु मसीह को ग्रहण करते हैं तो पवित्र आत्मा हमें परमेश्वर <clears throat> देता है।
और वही आत्मा क्या करता है, हमें सच्चाई की ओर ले जाता है। वही आत्मा हमें सच्चाई की ओर ले जाता है, जैसा यूहन्ना रचित सुसमाचार में ही 16 अध्याय का 13 पद में लिखता है, परंतु जब वह अर्थात सत्य का आत्मा आएगा, यूहन्ना 16:13, तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा, क्योंकि वह अपनी ओर से ना कहेगा, परंतु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातें तुम्हें बताएगा। तो हर एक बातें हमें, पहली बात हम क्या जाने, ये परमेश्वर के वचन में बने, बने रहने से हम उसके चेले भी बनेंगे और हम सत्य को जानेंगे, हम स्वतंत्र हो जाएंगे। परमेश्वर की सत्यता को जानने के द्वारा हम स्वतंत्र होंगे। दूसरा है कि परमेश्वर की पवित्र आत्मा जो है वह भी हम स-, हमें स्वतंत्रता में जीवन व्यतीत करने को, अ, प्रेरित, अ, करता है। और हर एक सच्चाई की बातें जो हमारे प्रतिदिन के जीवन के लिए होंगी वह हमें, अ, सिखलाता है। और साथ ही तीसरी बात है कि परमेश्वर की जो व्यवस्था हमारे लिए दी गई है, पुराना नियम से नए नियम में जो बदलाव आया, प्रभु यीशु ख्रिस्त के द्वारा से जो नियम हमें मिले गए, मिले, वह परमेश्वर से प्रेम करने की बात है, अपने पड़ोसियों से प्रेम करने की बात है, उससे भी हम एक स्वतंत्र जीवन व्यतीत कर सकते हैं। यीशु ख्रिस्त भी परमेश्वर की आज्ञा पालन करने के द्वारा से हमें एक उदाहरण देता है, एक आदर्श उदाहरण देता है कि हम परमेश्वर की आज्ञा पालन करते हुए भी एक स्वतंत्र जीवन व्यतीत कर सकते हैं। प्रभु क्या कहता है यूहन्ना 15 अध्याय का 10 पद में कि यदि तुम मेरी आज्ञाओं को मानोगे तुम मेरे प्रेम में बने रहोगे, जैसा कि मैंने अपने पिता की आज्ञाओं को माना है और उसके प्रेम में बना रहता हूं। यदि हम प्रभु यीशु ख्रिस्त जो एक सच्चा उदाहरण या सच्चा आदर्श हमारे लिए है कि वह कैसे स्वतंत्र इच्छा से परमेश्वर में अपने आप को सौंप दिया, उसकी आज्ञा पालन में अपने आप को सौंप दिया, तो जब हम परमेश्वर की व्यवस्था, उसकी आज्ञा पालन को पूरा करते हैं, तब भी हम स्वतंत्र होते हैं। हम परमेश्वर से और एक दूसरे से प्रेम में बने रहते हैं। और जैसा प्रभु कहता है कि तुम मेरी आज्ञाओं को पान मानोगे तो क्या होगा, तुम मेरे प्रेम में बने रहोगे, जैसा मैं अपनी पिता की आज्ञाओं को मानता हूं और उसके प्रेम में बना रहता हूं। यीशु ख्रिस्त का सामना यहूदियों से हुआ, जो क्या मानते थे कि वे स्वतंत्र हैं। यीशु ख्रिस्त का सामना उन लोगों से हुआ जो मानते थे कि वे क्या है, अब स्वतंत्र हैं।
और उनके सामने यीशु ने क्या किया, एक आईना रख दिया। यीशु ख्रिस्त ने उन यहूदियों के सामने आईना रख दिया कि वे अब भी क्या है, लिखित कानून और उस व्यवस्था के में क्या है, बंधे हुए हैं जो पुरानी हो गई है। लिखित कानून और उन व्यवस्था में बंधे हैं, अब बंधे हैं ना कि उस कानून से वे लोग जुड़े हैं जो विश्वासियों के, परमेश्वर पर विश्वास करने, यीशु ख्रिस्त पर विश्वास करने वालों के हृदय में जो व्यवस्था, जो नियम और विधि लिखी गई है उससे जुड़े हैं। प्रभु यीशु ख्रिस्त हमारे सामने भी आज के दिन में आईना रखता है कि हम कितने स्वतंत्र हैं। हमारे हृदय में, हमारे जीवन में जिस प्रभु यीशु ख्रिस्त की आज्ञा, उसकी बातें, परमेश्वर का प्रेम, परमेश्वर का वचन, उसकी सत्यता की बातें, पवित्र आत्मा की अगुवाई और उसके सच्चाई को दिखाने की बातें यदि हमारे हृदय में है तो हम अवश्य अपने आप को स्वतंत्र, अ, कह सकते हैं। तो ख्रिस्त में अति प्रियो, पुराना नियम से ही जब आप, अ, भजन, अ, भजन संहिता 119 को आरंभ से, अ, पढ़ेंगे कि वह हमें बतलाता है कि हमें निरंतर उन, उन वचनों को पढ़ना और इसमें स्मरण रखना चाहिए कि वह दिखाता है कि परमेश्वर की आज्ञा पालन करने के द्वारा से, भजन संहिता 119 में पूरा उसमें लिखता है कि परमेश्वर की आज्ञा, उसकी इच्छा, उसके अनुसार चलने में लोग कितने सुंदर जीवन को, स्वतंत्रता के जीवन को व्यतीत, अ, कर सकते हैं। वह एक सबसे बड़ा उदाहरण पुराना नियम से हमारे लिए हो सकता है। नया नियम में प्रभु यीशु ख्रिस्त निरंतर हमें स्वतंत्र करता है। हमें भी उस आदर्श को अपनाने की आवश्यकता है कि हमें यीशु में सच्चा और ईमानदार व्यक्ति बनना होगा। सच्चा होना होगा, ईमानदार होना होगा परमेश्वर के प्रति और एक दूसरे के प्रति। और यह सिर्फ कैसे हम हो सकते हैं स्वतंत्र, कैसे हो सकते हैं? परमेश्वर की आज्ञा पालन के द्वारा से, प्रभु यीशु ख्रिस्त की उन इच्छाओं के द्वारा से जो वह हमसे रखता है, पवित्र आत्मा के उन अगुवाई की बातों के द्वारा से जो हमें वचन के हर एक रहस्य की बातों का हमें देता है। हर एक बातों से हम त्रिएक परमेश्वर से, पवित्र वचनों से स्वतंत्रता में अपने जीवन को व्यतीत कर सकते हैं। इसलिए आह्वान वचन हमें यही मिला था गलाती 5 उसका 1 पद में कि मसीह ने स्वतंत्रता के लिए हमें स्वतंत्र किया है, अतः इसी में स्थिर रहो और दासत्व के जुए में फिर से ना जुतो।
आइए हम प्रार्थना करें। दयालु जीते परमेश्वर, इन वचनों के लिए तेरा धन्यवाद करते हैं कि तेरा पुत्र हमें एक सच्चा उदाहरण और आदर्श देता है कि हम कैसे एक स्वतंत्रता में अपने जीवन को व्यतीत करें, हम कैसा व्यवहार एक दूसरे मनुष्य के साथ करें और लिखी हुई बातों से कहीं अधिक जो हमारे हृदय में तेरा वचन, पवित्र आत्मा की बातें, तुझ परमेश्वर की सत्यता की बातें लिखी गई है, उन वचनों पर हम अपना ध्यान केंद्रित करें ताकि हम स्वतंत्रता में, प्रेम में और तुझ परमेश्वर में एक सिद्ध मनुष्यत्व भरा जीवन व्यतीत करने पाए। हमारे हम अपने विश्वास का अंगीकार इस समय करें। हम प्रेरितों के विश्वास वचन के द्वारा से अपने विश्वास का अंगीकार करें। प्रेरितों का विश्वास वचन। मैं सर्वशक्तिमान पिता, स्वर्ग और पृथ्वी के सृष्टिकर्ता परमेश्वर पर विश्वास करता हूँ। मैं उसके इकलौते पुत्र हमारे प्रभु यीशु ख्रीस्त पर विश्वास करता हूँ। वह पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से गर्भ में आया और कुमारी मरियम से जन्मा। उसने पुंतियुस पिलातुस के शासन में दुख भोगा। वह क्रूस पर चढ़ाया गया, मरा और गाड़ा गया और मृतकों के लोक में उतरा। तीसरे दिन वह जी उठा, वह स्वर्ग पर चढ़ गया और पिता की दाहिनी ओर विराजमान है। वह जीवितों और मृतकों का न्याय करने को फिर आएगा। मैं पवित्र आत्मा पर, पवित्र सार्वलौकिक कलीसिया पर, संतों की संगति, पापों की क्षमा, देह के पुनरुत्थान और अनंत जीवन पर विश्वास करता हूँ। आमीन।
गीत संख्या 134, हिम नंबर 134।
प्रभु तेरा हूँ तेरे वचन से तेरा प्रेम पहचानता हूँ। मेरी लालसा है कि विश्वास से मैं जाके तेरे पास रहूँ। मुझको खींच कर रख ले अपने क्रूस के पास जहाँ तूने दुख सहा। मुझको प्रेम से वश कर अपने हाथ में ले, हाँ जो घायल हुआ था। आत्मिक शक्ति से काम के योग्य कर मुझको सेवा में लगा। मेरा मन स्थिर मेरी इच्छा को अपनी इच्छा से मिला। मुझको खींच कर रख ले अपने क्रूस के पास जहाँ तूने दुख सहा। मुझको प्रेम से वश कर अपने हाथ में ले, हाँ जो घायल हुआ था।
प्रार्थना में जैसे मित्र से वैसे तुझसे बात करूँ। जो एक घड़ी भी तेरे संग रहूँ तो महा आनंदित हूँ। मुझको खींच कर रख ले अपनी क्रूस के पास जहाँ तूने दुख सहा। मुझको प्रेम से वश कर अपने हाथ में ले, हाथ जो घायल हुआ था। सबसे गहरा प्रेम मैं न जानूँगा जब तक स्वर्ग ना जाऊँगा। सबसे श्रेष्ठ आनंद तब मिलेगा जब तुझको से देखूँगा। मुझको खींच कर रख ले अपने क्रूस के पास जहाँ तूने दुख सहा। मुझको प्रेम से वश कर अपने हाथ में ले, हाथ जो घायल हुआ था।
प्रत्येक दानों को हम प्रभु के सम्मुख अर्पण करें जिनको हमने इस आराधना के क्रम में चढ़ाया है। हम प्रार्थना करें परमेश्वर की आशीष के लिए। हे प्रभु परमेश्वर, अनादिकाल से अनादिकाल तक तू धन्य है। हे प्रभु, महिमा, पराक्रम, शोभा, सामर्थ्य और विभव तेरा ही है, क्योंकि आकाश और पृथ्वी में जो कुछ है वह तेरा ही है। हे प्रभु परमेश्वर, तू रा-, राज्य तेरा है, तो सबों के ऊपर मुख्य और महान ठहरा है। हर एक प्रकार का धन और महिमा हमें तेरी ओर से प्राप्त होती है। तेरे हाथ से पाकर इन दानों को हम तुझ में अर्पित करते हैं कि तेरी आशीष हर एक दानों पर हो, कि यह तेरी पवित्र सेवकाई की बढ़ती में काम आए। जिन्होंने अपने भंडारों को खोला है, उनके भंडार उनके जीवन पर भी तेरे परंपार आशीष होने पाए। हमारे प्रभु यीशु ख्रीस्त के द्वारा, आमीन। हम मिलकर परमेश्वर पिता को उसकी प्रत्येक आशीष और अनुग्रह के लिए धन्यवाद दें जो निरंतर वह हमारे परिवारों पर, हमारे जीवन पर बनाए रखता है। कुछ धन्यवाद प्रार्थना निवेदन है। सिम-, श्रीमती कमला हेम्ब्रोम और उनका पूरा परिवार जो जमशेदपुर पास्टरेट सोनारी लोकल से हैं, उन्होंने अपने सत्तरवें जन्मदिवस को कुशलतापूर्वक मनाया। सत्तर वर्ष उन्होंने पूरा किया। उनका पूरा परिवार, उनकी बेटी श्वेता और अन्य लोग, और साथ ही उनके घर में इंदु नाम की जो रहती है, उनके लिए भी प्रार्थना निवेदन करते हैं। हम पूरे परिवार के साथ मिलकर परमेश्वर को धन्यवाद देंगे। मृत्यु पर्यंत धन्यवाद देते हैं पूर्ति परिवार और लकड़ा परिवार।
स्वर्गीय आर्थर पूर्ति का परिवार परमेश्वर को धन्यवाद अर्पण करना चाहता है। हम उनके साथ मिलकर परमेश्वर को धन्यवाद देंगे। साथ ही स्वर्गीय क्लारा लकड़ा का परिवार जो उनके पुण्यतिथि को मना पा रहा है, हम उनके साथ मिलकर भी परमेश्वर को धन्यवाद देंगे। साथ ही प्रभु की दासी प्रियंका तिर्की जो प्रत्येक आशीषों के लिए परमेश्वर को धन्यवाद चढ़ाती है, उनके साथ मिलकर परमेश्वर को धन्यवाद दें। दाऊद अपने भजन में कहता है, भजन तेईस, स्तोत्र तेईस, प्रभु मेरा गड़ेरिया है, मुझे कुछ घटी ना होगी। वह हरी हरी चराई में मुझे बैठाएगा, विश्रामदायक जल के तीर पर वह मुझे ले चलेगा। वह मेरे जीव को स्वस्थ करेगा, धर्म के बाटों पर वह अपने नाम के निमित्त मुझे ले जाएगा। वरन जब मैं मृत्यु छाया के खड़ में से जाऊं तो भी मैं बुराई से ना डरूंगा, क्योंकि तू मेरे संग है, तेरी छड़ी और तेरी लाठी जो है सो मुझे शांति देंगी। तू मेरे बैरियों की दृष्टि में मेरे सामने एक भोजन मंच बिछाएगा। तूने मेरे सिर को तेल से चुपड़ा, मेरा कटोरा भर के परिपूर्ण है। केवल भलाई और दया मेरे जीवन भर मेरा पीछा करेंगी और मैं प्रभु के घर में चिरंजीव रहूंगा। सर्वशक्तिमान ईश्वर पिता के, पुत्र के और पवित्र आत्मा की महिमा हो, जैसे आदि में थी, अब है और सदा वर्णयुगानुयुग होती रहेगी। आमीन। हम धन्यवाद प्रार्थना अर्पण करें। हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, तेरे समक्ष मानव जाति की पीढ़ियां उत्पन्न होती हैं और मिट जाती हैं। हम तेरे उन सब दास दासियों के लिए जो तुझ पर भरोसा और विश्वास और श्रद्धा रखते हुए संसार से विदा हो गए, विशेष करके स्वर्गीय आर्थर पूर्ति, स्वर्गीय क्लारा लकड़ा पूर्ति परिवार और लकड़ा परिवार, उन लोगों को स्मरण करते हुए तुझे धन्यवाद भेंट अर्पण करते हैं कि तूने उनके मृत्यु के समय तक भलाई और करुणा उनके जीवन पर बनाए रखी, उनके, उन पर कृपा के लिए और तुझ परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा उनके व्यक्तित्व तथा उनकी हर एक उपलब्धियों के लिए हम इनके साथ मिलकर तुझको धन्यवाद देते हैं। वे शोक और रोग को पार कर चुके हैं, यहाँ तक कि वे मृत्यु को भी पार कर चुके हैं और हम आशा करते हैं और विश्वास करते हैं कि वे तेरे प्रेम और कृपा दृष्टि में सर्वदा रहेंगे। यह वर दे कि हम तेरे दास दासी होकर जब धन्यवाद की भेंट चढ़ाते हैं, लकड़ा और पूर्ति परिवार जब धन्यवाद की भेंट अर्पण करता है, तो हमारे जीवन के सामने जो दौड़ तूने रखा है, हम वचनों के द्वारा से, अपने प्रियजनों के द्वारा से, उनके नमूने से प्रोत्साहित होकर इस प्रकार दौड़ें और धीरज से दौड़ें और विश्वास के कर्ता सिद्ध करने वालों की यीशु की ओर हम निरंतर ताकते रहें, ताकि अंत में हम अपने सब प्रियजनों के साथ तेरी उपस्थिति में जहां आनंद की परिपूर्ति है एक हो जाए, हमारे प्रभु यीशु ख्रीस्त के द्वारा। आमीन।
हम धन्यवाद अर्पण करेंगे हेम्ब्रोम परिवार, मिसेस कमला हेम्ब्रोम परिवार के साथ मिलकर हम धन्यवाद दे परमेश्वर को जन्मदिवस के लिए, 70 वर्ष की आयु को पूरा, अ, करने के लिए और हर एक परिवार के सदस्यों के लिए भी हम प्रार्थना करेंगे। हे सर्वशक्तिमान परम दयालु पिता, तेरी दया सारी सृष्टि पर बनी रहती है। तूने अपनी बड़ी दया से अपनी इस दासी श्रीमती कमला हेम्ब्रोम उस माँ पर तूने अपनी अनुग्रह की दृष्टि बनाए रखी कि आज पूरा परिवार मिलकर उनके सत्तरवें जन्मदिवस को मना पाया और सत्तर वर्ष की आयु में तूने अद्भुत रीति से उनकी रक्षा रखवाली की अपनी उपस्थिति से तूने उनके जीवन को शोभित किया। हर एक बातों के कारण हम तेरी स्तुति करते हैं, प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर कि तू अपनी दासी पर और उनके परिवार में जो भी सदस्यगण है, श्वेता है, इंदु है, हर एक के जीवन में जो भी दुर्बलताएं, समस्याएं और तकलीफ़ें हैं, हर एक बातों को हम तेरे निकट लेकर आते हैं। हम तेरी स्तुति करते हैं कि तूने हर एक के जीवन को संभाल लिया, इनकी सहायता की और एक नए वर्ष में अपनी उस दासी को ले पहुंचाया है जो बड़ी तेरी दया से प्रवेश कर चुकी है। हम पूरा परिवार तेरा धन्यवादी है। होने दे कि तुझ परमेश्वर भरोसा रखते हुए अपने प्रतिदिन के जीवन को व्यतीत करे, इस नए वर्ष को बिताए और तुझ परमेश्वर में भी बने रहते हुए हर एक प्रकार की दुर्बलता, परेशानियों से, शैतानी छलबल से और साथ ही हर एक बीमारियों से बचे रहें। पूरे परिवार को हर एक नाम जो लिए गए हैं, हर एक को तुझ परमेश्वर के हाथ में सौंपते हैं। साथ ही पिता परमेश्वर प्रार्थना करते हैं तेरे बेटी प्रियंका तिर्की के लिए, जो भी समस्याएं तकलीफ़ें थी और साथ ही बीते वर्ष से तूने नए वर्ष में जो तूने उनको ले पहुंचाया, हम उनके जीवन की हर एक आशीष, हर एक उपलब्धियों के लिए धन्यवाद देते हैं। हे पिता, निरंतर तू इनके जीवन के साथ रहा है। प्रार्थना करते हैं कि आने वाले समय और जीवन में भी तू इनका रक्षक और अगुआ हो कि तुझ परमेश्वर में बने रहते हुए तेरी हर एक आशीषों को अपने जीवन में प्राप्त करने पाए। हे पिता, इस ऑनलाइन आराधना के माध्यम से जितने परिवार जुड़ पाए हैं, हम हर एक के जीवन के लिए तेरा धन्यवाद करते हैं और हर एक का जीवन तेरे निरंतर तेरा धन्यवादी है कि तूने ही सभी को हर एक प्रकार की दुर्बलताओं से, तकलीफ़ों से, बीमारियों से निरंतर बचाए रखा और अपनी आशीषों में बनाए रखा है। ये धन्यवादी प्रार्थना हम मांगते हैं तेरे बेटे हमारे मुक्तिदाता यीशु ख्रिस्त के नाम में, आमीन। हम समापन प्रार्थना में जाएंगे। दयालु जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं आज के उन वचनों के लिए जो हमारे जीवन के लिए दिया गया है कि हमारा जीवन सिर्फ और सिर्फ तेरे अनुग्रह के कारण से, तेरे इकलौते पुत्र यीशु ख्रिस्त के द्वारा से ही स्वतंत्र हो सकता है। तेरे पवित्र आत्मा निरंतर हमारा सहायक होकर उस स्वतंत्रता में अपने जीवन को, हमारे जीवन को व्यतीत करने में हमारी निरंतर सहायता करता है। अभी पिता परमेश्वर, हम तुझी में संपूर्ण आराधना को समर्पित करते हैं, हमारे जीवन को समर्पित करते हैं कि हमारे आने वाले समय और जीवन में तू ही हमारा रक्षक और अगुवा होने पाए, कि इस पूरे सप्ताह तेरी सुरक्षा में हम अपने जीवन को व्यतीत करें, हमारे प्रभु यीशु ख्रीस्त के द्वारा, आमीन। हम प्रभु की प्रार्थना एक साथ करेंगे। हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज आए, तेरी इच्छा स्वर्ग में पूर्ण होती है वैसे पृथ्वी पर भी हो। हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दे, हमारे अपराधों को क्षमा कर जैसे हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है। हमें परीक्षा में न डाल, परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज्य, पराक्रम और महिमा अब और सर्वदा तेरी है। आमीन। हम परमेश्वर के आशीर्वाद को ग्रहण करें। परमेश्वर की शांति जो सारे समझ से परे है, परमेश्वर के और उसके पुत्र हमारे प्रभु यीशु ख्रिस्त के ज्ञान और प्रेम में आप सबके हृदय विचारों को सुरक्षित रखे। अब सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता, परमेश्वर पुत्र और परमेश्वर पवित्र आत्मा की आशीष आप पर हो और आपके साथ सर्वदा रहे। आमीन। शांति से पूर्ण होकर जाए, प्रभु से प्रेम रखे और उसकी सेवा करें, ख्रिस्त के नाम में, आमीन। आप सभी को यीशु सहाय।
गीत संख्या 138, हिम नंबर 138। परम पिता तू हमारी सदा अगुवाई कर, रक्षक हो सब और सारी आशीषों को हमें भर। नहीं लायक कौन सहायक, तू ही पिता क्या है डर। प्रभु यीशु पाप रया, क्षमा कर तू जानता सब। मनुष्य बंधु बंधु भया, स्वर्ग का राजा सुख में आ। प्रिय संगी दुख में भागी, दुख हमारा भूलता कर। धन्य आत्मा मन को भक्ति, आनंद बल से।
कर भरपूर। पाए रक्षा क्षमा शक्ति दे तू अब दूर की दूर। मन की शांति किसी भांति कभी क्लेश न करे दूर।